असलाम लेकुम बच्चों कैसे हो आप लोग आशा करती हूं कि आप लोग सकुषल ठीक होंगे दूसरी कक्षा के बच्चों आप सबी का स्वागत है हमारा आज का विशे है पाठ बारा ती तीन रंग का जंडा अम की मातरा, अं की मातरा, तथा अगा की मातरा वाले शब्दों पर जोर दिया गया है तो बच्चो देखिए इस चित्र में आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है हमारा झंडा है यह हैए ना बच्चो हाँ और कितने रंका है यह? तीन रंका है कौन सा है ओरेंज वाइट और ग्रीन है न हाँ तो इसे संत्रे कलर बोलते है सफेद रंग और हरा रंग ये हमारा जंडा है सबी बच्चे यहाँ पर जंडे को लहरा रहे हैं सर जी और ये सब देख रहे हैं है न बच्चो आईए इसे पढ़ेंगे तीन रंग का सुंदर जंडा तिरंगा कहलाए तीन रंग वाले रंग को क्या कहते हैं तिरंगा शान से कितना उपर यहाँ शान से अपनी कितना उपर है यहाँ फर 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 फहराए जब उपर जाता है तो जंडा किस तरह से फर फर करके फहराए जाता है इस जंडे की करे वंदना देश का मान बढ़ाएं बचो यहाँ पर देखिए अंकी मात्रा सुन्दर रंग सुन्दर सभी अंकी मात्रा बढ़ाएं तो यह अंकी मात्रा यह अंकी मात्रा यहाँ पर अंकी और अंकी मात्रा पर ध्यान दिया गया है इस वाली कविता में ठीक है अभ्यासकारिय शब्दार्थ नए शब्द हैं देखे तीन त्री तिरंगा तिरंगा वंदना प्रेयर प्रेयर रंग कलर चान प्राउड प्राउड देश सुन्दर ब्यूटिफुल उपर अभव मान एस्टीम ठीके ये सारे शब्दार थे पढ़िये और समझिये बच्चो यहाँ पर अंकी अंकी अराहा की मात्रा पर जोर दिया गया है देखे रकवं की मात्रा रंग हकवं की मात्रा हंस म नम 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 अहा की मात्रा नम इसी तरा जन्दा जकवं की मात्रा जन्दा क्वं की मात्रा न जन्दा पूच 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 की मात्रा पूच अतहा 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 सबी को समझ में, हाँ, तो यहाँ देखिए, जंडा, जक्वाम की मात्रा, जंडा, जंडा, मनाए, म, नक्वा की मात्रा, ना, ए, एकु अंकी मात्रा, मनाए, प्राता, प्रा, स्वरी, प्रा, ता कु अहा की मात्रा, तहा, प्राता, हंस, हक्वाम की मात्रा, हंस, हंस, बढ़ा आया सभी को समझ में हाँ तो देखे नीचे दिये गए शब्दों में अम अंग पर गोलाई लगाईए आप लोग को यहाँ पर अंग की मातरा पर और अंग की मातरा पर गोलाई लगाना है जहाँ भी अंग की मातरा कहा है इस तरह से देखकर उसे इस तरह से सरकिल करना है ठीके देखिए इस तरह से जहाँ भी मातराई है उस तरह से उस पर सरकिल कीजिए ठीक है चित्र देखिए और अम की और यहां और यहां क्या लगाना है अम का चीहिन लगाकर शब्द पूरा कीजिए Look at the picture and complete the words by putting um sign यहां पर अम की मात्रा पर अम की मात्रा लगाकर इस शब्द को पूरा करना है जैसा कि यह क्या है बचो हम से अंगूर अंग की मात्रा अम अंग चित्र देखिए और अंग का चीहिन लगाकर शब्द पूरे कीजिए Look at the picture and complete the words by putting um sign यहां पर हमें अंग की मात्रा लगाना है कहां लगाना है देखिए कुआ आ आंख दांथ आया सभी को समझ में किस तरह से अंग के बीच में अंतर है पढ़िये समझिये और शब्द बनाईए हमें इस दो शब्दों को जोड़कर शब्द बनाना है इस देखिए सक्वम की मात्रा संग संग उधारन के रूप में दिया गया है इसी तरह रंग र अंग की मात्रा ग यहाँ देखिए अंग की मात्रा ह को अंग की मात्रा म की मात्रा अधारन की मात्रा आया सबी को समझ में उधरण देखकर नए शब्द बनाईए इस तरह से यहाँ पर उधरण दिया गया है आपको यहाँ पर देखकर शब्द बनाना है जैसा के अंडा अंडे डंडा डंडे पंखा पंखे घंटा घंटे कंगा कंगे चीडिया चीडिया गुडिया गुडिया डिबिया डिबिया पुडिया पुडिया चुहिया चुहिया आया सभी को समझ में हाँ तो आगे देखिए समान लाए वाले शब्द पर शब्द बनाईए किस तरह से समान लएवाले शब्द है देखिए अंडा जंडा डंडा पांच साच बांच कहां वहां यहां पाउं काउं छाउं आया सभी को समझ में किस तरह से राइमिंग वर्ड्स बनते हैं लिख कर सीखिए किस तरह हमारी लिखी जाती है देखिए लिखा जाता है शब्द हमक्वा की मात्रा मारकुबडी की मात्रा री हमारी शान श आ की मात्रा श न शान है क्या है तिरंगा जंडा हमारी शान है आगे देखिए मजे मजे में कवीता सुनिये और अंत में दो पंक्तियां अपनी ओर से जोड़िये आपको अपनी ओर से इस कवीता में दो पंक्तियां जोड़ना है देखिए बचो भागा भागा आया बंदर गुज गया मेरे घर के अंदर केले खाए शोर मचाए खींखीं करवा हमें डराएं बाहर इसे भगाओ तो अपनी जान बचाओ तो खिड़की करदो जटपडबन कभी करो ना बंदर तंग इस तरह से आपको भी दो पंक्तियां लिखना है इस कवीता की ठीक है आप किसी की सहायाता लेकर भी इसे कर सकते हैं अम अंग के चिहिन वाले दो शब्द लिखिए राइट टू वर्ड्स हैविंग अम और अंग सैंड यहाँ पर अंग की मात्रा हाको अंग की मात्रा हंस कंगन उट गाउं आया सभी को समझ में बच्चो किस तरह से हमने इस अम और अंग की मात्रा सीखे ही तिरंगा जंडा शब्दार वर्ड मीनिंग्स यहाँ आपका होम वर्ख है क्या है बच्चो यह होम वर्ख है ग्रुखकारी है तीन, त्री, तिरंगा, तिरंगा, वन्दना, प्रेयर, रंग, कलर, शान, प्राउट, देश, कंट्री, सुन्दर, ब्यूटिफुल, उपर, अबव, मान, एस्टीम यह त्री टाइम्स आपको लिखना है ठीक है बच्चो धन्यवाद